हे एवरीवन, अगर आप भी खाने के बाद मीठा खाना पसंद करते हैं या मीठा खाने के शौकीन हैं तो इस रेसिपी को आप ज़रूर देखिएगा। यह बहुत ही आसानी से बन जाता है और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। इसे आप बनाकर महीने भर के लिए स्टोर कर सकते हैं और हर रोज़ एक एक लेकर खाने के बाद खा सकते हैं। तो चलिए फटाफट हम स्वीट बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर हमने एक एक के जी आटा लिया है, इसे अच्छे से छान लिया है। यह गेहूँ का आटा है और इसमें हम इस तरीके से थोड़ा स्पेस बना देते हैं और मोयन के लिए हम एक कप घी डालेंगे। यह क्वांटिटी में लगभग 200 ग्राम घी है, यानी कि एक केजी आटा के लिए आप 200 ग्राम घी डालेंगे तो आटा बहुत ही ज़्यादा खस्ता बनेगा। और आटा अगर खस्ता होगा तो जो स्वीट बनाएँगे वह बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बिल्कुल बिस्किट जैसा बनेगा। अगर आप चाहें तो इसमें तेल भी डाल सकते हैं, लेकिन घी डालने से यह थोड़ा हेल्दी हो जाता है। और इसे हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है, आप देख सकते हैं। अगर हम लड्डू की तरह बांधें तो यह बिल्कुल लड्डू बन जाता है, यानी कि आटा बिल्कुल खस्ता तैयार है। तो यहाँ पर हम फ्लेवर के लिए तीन से चार हरी इलायची को बारीक करके डाल दिया है। और मिठास के लिए हम दो कप चीनी लिए हैं, यानी यह क्वांटिटी में ढाई सौ ग्राम है। इसमें थोड़ा सा पानी डालकर भींगने के लिए रख दें और जब यह बिल्कुल भींग कर आधा हो जाए तब हम इसे इस्तेमाल करेंगे, यानी कि इतना हमें भिंगाना है। कुछ लोग इसे ग्राइंड करके भी डालते हैं, लेकिन हम इसे ग्राइंड नहीं करेंगे क्योंकि हम चाहते हैं कि चीनी जो है वह स्वीट में ऊपर से दिखे तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और सुंदर दिखता है। तो अब हम इस चीनी को इसमें डाल देते हैं, यानी कि ढाई सौ ग्राम चीनी को आप सवा सौ ग्राम चीनी होने तक गला लें और फिर आटा में डालें और इसे मिक्स कर लेंगे। अगर मिक्स करने के बाद आटा थोड़ा सूखा लगे तो हम दूध डालकर इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। आप दूध की जगह पानी भी डाल सकते हैं, लेकिन दूध डालने से यह और भी ज़्यादा टेस्टी बनेगा। तो देख सकते हैं यह थोड़ा सूखा दिख रहा है, तो हम एक कप दूध लिए हैं, लेकिन इसमें हम थोड़ा-थोड़ा दूध डालकर मिक्स करेंगे। एक बार ज़्यादा ना डालें क्योंकि हमें बिल्कुल टाइट डो रखना है। और इसे इस तरीके से मिक्स कर लें। लगभग यह तैयार ही हो गया है, आप देख सकते हैं। इसे बिल्कुल रोटी के लिए जो आटा तैयार करते हैं उस तरीके से नहीं गूँथना है, बस इसे मिक्स करके एक डो बना लें। ये देखिए, अगर हम इसे इस तरीके से लोई की तरह कट करें तो यह कट हो जाए। इसमें आप बिल्कुल आटा की तरह डो मत लगाएं, बस ऐसे इकट्ठा करके हम ढक देंगे ताकि, और इसे 10 मिनट के लिए छोड़ दें ताकि यह थोड़ा फूल जाए और सॉफ्ट हो जाए। यानी एक के जी आटा के लिए हमें एक कप दूध में दो से तीन चम्मच ही बचा है। एक कप दूध, एक कप घी और दो कप चीनी इसमें लग गया। अब इसे हम 10 मिनट के बाद हटा लिए हैं। आप देख सकते हैं यह बिल्कुल तैयार है। तो हम थोड़ा-थोड़ा लोइयाँ इस तरीके से कट कर लेंगे, बड़ा लोई निकालें और फिर इसे थोड़ा रोल करके हम बेल लेंगे। ये देखिए, इसे आसानी से हम बेल सकते हैं और बेलने के बाद चाकू से जो साइड का यह हिस्सा है टूटा हुआ, उसे हम काट कर निकाल लेते हैं ताकि यह देखने में सुंदर लगे और बिल्कुल चिकना बने। ये देखिए, मैंने कट करके हटा लिया है और अब हम चाकू से डिज़ाइन बनाएँगे। आप किसी भी मन चाहे डिज़ाइन में इसे काट सकते हैं, लेकिन मैं स्क्वायर शेप में इसे काटूँगी ताकि यह बिल्कुल बाज़ार जैसा बिस्किट दिखे। और इसे हमने इस तरीके से काट लिया है। अब हम गैस पर इस एक पैन में तेल डाल लेते हैं और आपको ये एक उठाकर दिखा देती हूँ। इस तरीके से हमें मतलब इतनी मोटाई तक हमें इसे रखना है, ज़्यादा पतला भी नहीं और ज़्यादा मोटा भी नहीं, ताकि इसमें अच्छा सा लेयर आ सके। और मैंने गैस पर पहले ही तेल डाल लिया था। तेल ज़्यादा गर्म ना करें, थोड़ा कम ही गर्म तेल रहेगा तो जो यह शक्कर पारे हैं वह अंदर तक सिकेंगे और बिल्कुल सॉफ्ट यानी क्रंची तैयार होंगे और खाने में यह बिल्कुल खस्ता दिखेगा। और इसे इस तरीके से एक एक करके पलटे, एक साथ नहीं पलटना है, नहीं तो यह टूट जाएगा क्योंकि यह बहुत ही खस्ता है। और मैं चम्मच से इस तरीके से इसे पलट रही हूँ और देख सकते हैं लेयर आना स्टार्ट हो गया है। अगर आप इसे लो फ्लेम पर फ्राई करेंगे तो यह एकदम से लेयर वाला और बिल्कुल बाज़ार जैसा शक्करपारा दिखेगा। ये देखिए, अभी से यह खस्ता दिखने लगा है और ठंडा होने के बाद यह बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो मैंने इसे छान कर निकाल लिया है। इसी तरीके से दोनों तरफ से सिकने पर आप इसे छान कर निकाल लें। देख सकते हैं कितना खस्ता शक्करपारा बनकर तैयार है और ऊपर से यह चीनी दिख रहा है, कितना सुंदर दिखता है। अगर आपको इस तरीके से पसंद हो तो आप चीनी इसी तरीके से गला कर डालें, नहीं तो आप इसे ग्राइंड करके भी डाल सकते हैं। और मैंने तोड़ कर दिखाया, यह अभी बहुत गर्म है और ठंडा होने के बाद यह बहुत ही खस्ता हो जाता है, क्रंची दिखता है। बच्चे इसे बहुत ही चाव से खाते हैं। तो इसे आप महीने भर के लिए किसी डब्बे में बंद करके रख सकते हैं और डेली सुबह हो या शाम हो, दोपहर हो, कभी भी एक एक करके खा सकते हैं। बहुत टेस्टी। तो फटाफट आप भी इस रेसिपी को ट्राई कीजिए और वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। Thank you for watching.